अविशे में जब जब ऐसा होगा अनुचित किये बिना फुत्र अकारंट संकट में आएगा तब तब उसकी माता अपने संपूर्ण सामर्थ है से उसकी सहायता करेगी क्योंकि मेरे पुत्र हनुमान में कुछ भी अनुचित नहीं किया इसलिए मैं उसकी सहायता अवश्य करूंगी माता आप मेरी चिंता त्याग दीजिए मेरी शक्ति और प्रभू के नियाय परता पर आप विश्वास कीजिए माता प्रभू कहां कुछ अनुचित होने देंगे अवश्य इस युद्ध के पीछे मेरी कोई परिक्षा अत्वा जगत कल्यान का कोई महान उदेश नहीं थो क्योंकि इसमें एक और भोले बाबा हैं और दूसरी और प्रभू श्री राम का कार्य है हा देवी संसार में हनुमान और श्री राम की महिमा को और उजागर करने के लिए अतिया वश्यक है ये युद्ध हनुमान मुझे पराज़त कर आगे बढ़ेगा तब ही राम राज्य और उसके साथ सर्वत्र धर्म की स्थापना संभव होगी इसलिए रिदे का ठोर कर आपको इस युद्ध से हटना ही होगा हनुमान की माता होने के साथ जगत जन्नी भी है जगत में धर्म के विस्तार के लिए जगत का ल्यान के लिए इस युद्ध को होने दीजिए प्रत्यक्ष रूप से मैं इस युद्ध में भागलू अथ्वा नहीं किन्तु परोख्ष रूप में आप तोनों की शक्ती बनकर मैं पूर्व से ही इस युद्ध में भागीदार हूँ कि अपकी आग्या के विरोथ भी नहीं जा सकती में यह युद्ध अपने नेत्रों के समख्ष भी नहीं देख सकती इसलिए इसलिए मैं अपने नेत्र बंद रखोंगी जब तक ये युद्ध निरनायप्ना हो जाए किन्तु कोई ऐसा आनिस्ट ना हो जिसे मैं सहना कर यही उचित है देवी, इसी में जगत का कल्यान नहीं थै प्रभू, माता के आशिरवात स्वरूप उनके द्वारा दिये गए इस खड़क के साथ आप से युध करने के लिए मैं प्रस्तुत हूँ इसलिए प्रभू, आपको भी कोई और अधिक शक्तिशाली अस्त्र चुनना होगा मुझे ग्यात है पुत्र, जैसा मैंने पूर में भी कहा था इस युद में, तुम पर कोई दया नहीं करूँगा मैं तुम पर कठोर्तम से कठोर्तम वार करूँगा मैं चंद्रहास रभू ने चंद्रहास का आवान किया है इसका सामना करना तो किसी के वश्मन नहीं तुम आवाँ किसी तुम लिए रभू है से भी अजड़ में तुम आवाँ झाल झाल माता को दिये गए वचन के अनुसार, प्रभू और हनुमान इस यूद को स्रिष्टी से दूर ले जा रहे हैं, जिससे इस महा यूद का किंचित प्रभाव भी स्रिष्टी पर ना पड़े हनुमान, क्या तुम यूद के लिए पुनह प्रस्तुत हो? राम काज की सफलता के लिए मुझे ये युद करना ही होगा प्रभू दोनों महा यूद्धा अपने दिवे अस्तरों से एक दूसरे पर वार करने के लिए प्रस्तुत हैं और जब दो मान शक्तियों का एक दूसरे से टक्राव होता है तो स्रिष्टी से दूर होने पर भी वो स्रिष्टी के लिए कभी भी संकट का रूप धारेट कर सकते जए श्रीराम इतनी तिव्र गती से आगे बढ़ते हुए महादेव के प्रहर को रोकना असंभव है मेरा हिर्देव इतना विसलित क्यों हो रहा है रणकपि गंगा थर अकल्पित देव अचंधित स्रेष्टी चिन्तित जो देखी न सुनी कभी भाई युद्ध वही प्रारंभ को आई जाए गांगा महावली हदुमत की रुचिकल लीला राम बगत की जै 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 रगुनंदन राम जै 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 महावली हदुमा प्रथम प्रहार से ही स्रिष्टी कंपित हो उठी तो प्याक नहीं आगे क्या होने वाला है भुले बाबा की काया तो महाविक्राल रूपधारण करते जा रही है महादेव का ऐसा रूप कदाचित स्रिष्टी में कभी किसी नहीं देखा होगा नजाने क्या होने वाला है महादेव का ये विश्वरूप ये दर्शन अध्भूत भी है और भय उत्पन करने वाला भी नमन भोले बाबा आपके इस विराट दर्शन को संभालो मेरा मान चेश्री राम विमन वाला आपके एक नहीं आपके mettू जयी विमन लापके आपके विराट mezू जशन कैसे भी गया है झाल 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 प्रहार तो भोले बाबा, बहुत ही भीशन कर रहे हैं। किन्तु न जाने क्यों, मुझे इन प्रहारों में शत्रु भाव का आभास ही नहीं हो रहा है। नजाने आज क्या होने वाला है। पुत्रे अरुमान। जिसका भैथा वही होने की संभावना दिखाई दे रही है देव। कैसी रुकेगा ये युद्ध। मैं तो स्वेम हत्प्रव हूँ ये सब तेक्त। कैसरा अर करेंफ mechanics मैं तेक्त्रे अर्षों वाल हुग यह क्या आकाश गंगा में पहुंचते ही मेरी देह का आकार एवो मेरी शक्ती खिन कैसे होने लगी नहीं नहीं मुझे अपनी शक्ती बढ़ानी ही होगी क्लान्थ हो गए पुत्र लो मैं भी तुमारे कार के समान हो गया अब मुझे अपना युद्ध कौशल दिखाओ युद्ध कौशल तो दिखाओ भोले बाबा किन्तु मैं देख रहा हूँ कि आपके पीछे दूर दिखाई दे रही पृत्वी में कमपन हो रहा है आपके समक्ष कंदुक के आकार के जैसी प्रतीत हो रही है पृत्वी मुझे भी तुमारे पीछे मंगल ग्रह कमपित होते दिखाई दे रहा है युद्ध का परिडाम है ये किन्तु युद्ध नहीं रुकेगा तुम अपने भगवान के लिए युद्ध कर रहे हो और उसमें मैं परास्त हुआ तो मेरे आवाहन पराब स्वयम और आपकी सेना युद्ध भूवी में हाकर मेरे पक्ष में युद्ध करेंगे पथास्तु अरहर महादेश हनुमान इसे युद्ध की प्रतियोगिता समझने की भूल ना करो वार करो और दिखाव अपना वास्तविक बल युद्ध का दिखावा करके मुझे निराश मत करना उचित है भूले बाबा युद्ध की कलाएं तो आप ही से सीखी है मैंने अब आपको निराश नहीं करेगा आपका ये शिश्श्य जैश्री राम कर दो महाशक्तियों के ये प्रचेंट गात प्रतिगात इसे शीग रही नहीं रोका गया तो असमय ही प्रलाय की स्थिति उत्पल हो जाएगी हाँ ये था तुम्हारा प्रशंस्नियवार हनुमार प्रभु की दिव्य खडग का तूटा हुआ भाग तो प्रित्वी की ओर बढ़ रहा है प्रित्वी पर विनाश मचा देगा ये प्रित्वी को दो भागों में विभक्त कर देगा ये मेरी खडग का भाग भी मंगल ग्रह की ओर बढ़ रहा है मंगल ग्रह भी नश्ट हो जाएगा संसार के संकट मोचन हनुमान आप क्या करेंगे मंगल ग्रह अधिक दूर नहीं है पहले इन्हें ही बचाता हूँ मेरी खडग का भाग तो प्रित्वी के निकट पहुँच गया है मैं अभी इसे हनुमान पुत्र ये दिव्य खडग महागा तक है कि तुम इसे नहीं रोख पाओगे प्रतीत होता है कि हनुमान चंद्र हाथ तक नहीं पहुच पाएंगे और यदि पहुच भी कर तो उसे नियंत्रित करना सहच नहीं होगा कि अधिख तक तक है प्रतीत फड़िफ नहीं पहुच पाद कर पाद कर फॉर्ड़िप झाल झाल हनुमान पृत्वी लोग और मंगल ग्रहे को संकट से बचा कर तुमने थ्रिष्टी पर उपकार किया है सत्य में ही संकट मोचन हो तुम किन्तु हमारे बीच जो युद्ध होगा वो तुम्हारे युद्ध कौशल के अनुरूफी होगा कि अब महादेर किस प्रकार की युद्ध के लिए कह रहे हैं है हनुमान स्वयम को नियंत्रिद करा पुद्ध जंदर हास को तो रोक लिया है हनुमान ने किन्तु यदि हनुमान स्वयम प्रिथ्वी से ठकराए तो अनर्थ हो जाएगा प्रभू से युद्ध करने चले थे तो भुखतो उसका परिणाम प्रिथ्वी से ठकरा के टुकले टुकले हो जाओगे हनुमान कि आश्चर्य है ये वानर तो अद्भूत है कि भूले बाबा के हाथ में गता उठो हनुमान जदा युद सबसे अधिक प्रिया है ने तुम्हें जदा युद में तो मुझे प्रास कर दो अन्यथा राम काज पूर रह जाएगा अश्व बंधी बना रह जाएगा अश्व में ग्यग्य की अगनी भी ठंडी पड़ जाएगा भोले हनुमत को ललुतारी युद्ध गदा से करो गदाधारी मारी कदा भू पर हनुमाना जाकमपन से शिव को प्रनामा मेरी गदा का प्रणाम स्वीकार करें गुरुदेव भोले बाबा जब से आप से युद्ध कला का प्रशिक्षन लिया है तब से गदा हो या कोई अन्य अस्त्र हर अस्त्र में दक्षता प्राफ्त हो गई है मुझे तो फिर मात्र मात्त से नहीं युद्ध कौशल से इसका प्रमान दो ऐसा ही होगा गुरुदेव अत्यंत भयानक होगा या गदा युद्ध तंसार में दो महाय उध्धाओं की गदा तक्राएंगी तो स्ष्ष्ष्टी में विच्रन निश्चित है युदी में वाच से इसकाई युद्धा झाल नहीं वेच्ट है एल्ञ एडो खुद्धा त से प्रह कर दो लुद्धाओं की अवीपफश्धा है की तोलों पाल प्राप गए से नहीं होगा जाड़क प्रापक Ich ब्रहुम्हा की शक्ति है शिव食ंकर पर हनुवान भी उनी के अन्शे इन ब्रहום्शक्तियों की गदाओं के टक्राने से रहमान को भी विशलित करने वाला ध्रमनाद उत्मन हो रहा है आप असाइनिये हो रही है ये ध्वनी स्वामी यो तो उग्र होता जा रहा है जब भी दो महाशक्तियां आपस में टकराती हैं तो महाविनाश होता ही है आज भी ऐसा ही होता दिखाई दे रहा है देवी पारवधी सारा ब्रह्मभान कमपित हो रहा है आपका रिदय भी काप रहा होगा मा के रिदय की विथा एक नारी ही जान सकती है देव आप तो जगत के पालनहार है सारी स्रिष्टे विचलित हो रही है कैसे होगा इस युद्कार कब होगा ये युद्समाद अनुमान क्या मैंने तुम्हें यही शिक्षा दी थी कोई भी परिस्थिती उत्पन हो किन्तु युद्धा के लिए शन विध्यान धैर्य और सैयम खोने का अर्थ है पराजय क्या तुम भी परास्त होना चाते हो हुले बाबा गुर्देव से पराजय भी मेरे लिए आशिरवाद है किन्तु आज पराजय का अर्थ है मेरे प्रभू के काज में असफलता और राम काज को ये हनुमान कदापी असफल नहीं होने देगा फिर क्यों युद्ध से तुमारा धान भटक रहा है हनुमान ये युद्ध में ध्यान दे या नहीं पराजय तो इसकी ही होनी है हर हर महादेव पुना एक आगरता खो दी तुमने हनुमान इसलिए अपनी गदाख हो बैठे गुर्देव की संगती हो या विसंगती परिणाम तो कल्यान कारी ही होता है धर्म युद्ध में ऐसे बलिदान देने पड़ते हैं हनुमान ऐसी ही पीड़ा एक साधरन सैनिक को योध्धा बनाती है तुम्हारे भीतर जो योध्धा है उसे जागरत करो हनुमान और समाप्त कर दो इस युद्ध को अन्यथा मैं समाप्त कर दूँगा इस युद्ध को हनुमान अब भी शक्ती शेश है तो आओ मल युद्ध करो मुझसे युद्ध ये प्रचंद है प्रलाई का शंखनाद है शिवसे शिभाच का ये युद्ध सर्वनाश है ये युद्ध सर्वनाश है मुष्टी प्रहार पर महादेश का कि अनुमान तो मल युद्ध के महावीर महादेव के पाओं को अपनी पकड में ले लिया है कि शमा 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 हनुमान, मुझे निराश मत करो, दुरहार करो अपनी पूर्ण शक्ती से अपने पिता केसरी जी से भी मल युद का परसिक्षन लिया है हनुमान ने लिए झार के लास अपने का लाव कि लिया है आपने लाव के लाव के लाव के लाव आप रुमान, यह सकता है थाल्ट मैं सनर शक्ती से खती से तो प्रभू शमा प्रभू कहीं आपको आहत तो नहीं कर दिया मैंने ये क्या शिव जी पर ऐसा भीशन प्रहार हनुमान को नहीं करना चाहिए था ऐसा ये क्या कर दिया हनुमान ने यदि महादेव का क्रोध जागरित हो गया और उन्होंने अपना तृत्य नेत्र खोल दिया तो और शिवजी के तृतिये नेत्र खुले का अर्थ है अनुमान के बृत्यू और सुष्णी का महासखार युद्ध विजय कात्ति की भावना से किया जाता है विरोधी चाहे कोई अपना ही क्यों ना हो कोई भी प्रहार विफल नहीं होना चाहिए